Welcome to A P Sir classes. A P sir class के यूट्यूब चैनल में आप सभी बच्चों का स्वागत है। महत्वपूर्ण चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं, जिसमें महत्वपूर्ण चीज़ है पहला विलयन को समझना कि विलयन क्या होता है। उसके बाद हम मोलरता मोलरता के बारे में समझने वाले हैं। तो विलयन क्या होता है ये बात ध्यान से समझिएगा, जिसमें हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, जिसमें हमारे पास विलय और विलायक उपस्थित हो उसे बोलते हैं विलयन। विलयन समझने से पहले मैं आपको बता दूं कि मिश्रण आपको जानना अत्यंत आवश्यक है कि मिश्रण किसे कहते हैं। ठीक है, तो मिश्रण आप जानते हैं, दो प्रकार के मिश्रण आप सभी ने पढ़े होंगे। ठीक है, एक मिश्रण होता है जो समांगी मिश्रण कहा जाता है और एक मिश्रण होता है जिसे विषमांगी मिश्रण कहा जाता है। तो समांगी मिश्रण विषमांगी मिश्रण का अर्थ क्या होता है? ऐसे मिश्रण जिनके अंग जो है हमें नग्न आंखों से ना दिखाई दे, ये समांगी मिश्रण कहलाते हैं। ठीक है, और भी इसके बिहेवियर है, नाम से पता है समांगी यानी जिसके अंग समान अंग के हो जाए वह समांगी होता है। विषमांगी यानी जिनके अंग विषम विषम हो वह विषमांगी कहलाता है। जैसे जिसमें हमने जल और प्लस मिट्टी आपको मिला मिट्टी मिला दिया गया तो ये विषमांगी हो गया। जिसमें आपने जल और प्लस का आपने इसमें क्या नमक या चीनी ये मिला दिया तो आपका क्या हो गया, समांगी मिश्रण हो गया। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास एक गिलास में जल है। ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं, ये हमारे पास कुछ शुगर है, अगर जो इसको इसमें डालते हैं तो ये बनेगा विलयन, ये विलयन कहलाएगा। ये वास्तविकता में हम मिश्रण का काम कर रहे हैं, लेकिन जो समांगी मिश्रण होते हैं वह एक प्रकार का क्या कहलाते हैं, विलयन कहलाते हैं। अब बात आती है कि विलयन में विलय और विलायक क्या होता है, इसको समझ लेते हैं हम लोग। ठीक है, तो देखिए बातों में बताया जाए तो विलय उसे कहते हैं जिनकी मात्राएं कम होती हैं और विलायक उसे कहते हैं जिनकी मात्राएं अधिक होती हैं। ठीक है, इसकी एक पहचान और भी है कि जिसको जिसमें डाला जाता है, जिसको जिसमें डाला जाता है वह विलय होता है, जिसमें मिलाया जाता है वह विलायक होता है। मैं आपको इसको अच्छे से समझाता हूं जिससे आपको हर बातें क्लियर हो जाएंगी। जैसे आप देख सकते हैं जल है, यह अधिक मात्रा में है और ये शुगर बहुत ही कम मात्रा में, यानी चीनी कम मात्रा में है। तो अगर जो जल का मात्रा यहाँ ज़्यादा है और चीनी की मात्रा कम है, तो अगर जो आप यहाँ पता करना चाहते हो तो सिंपल सा आप बता सकते हो ये विलय हो जाएगा और ये विलायक हो जाएगा। दोनों को जब आपस में मिक्स कर देते हैं तो क्या बन जाएगा, विलयन बन जाएगा। ठीक है, अब ये मिक्स होगा धीरे धीरे तरीके से, तब ये बनता है विलयन। ठीक है बच्चे, तो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं आपको लोगों के लिए जानना ही है कि विलय और विलायक क्या होता है। अगर जो आप इस बात समझ चुके हो तो जरूर आप बताइएगा। ठीक है, एक चीज़ और आपको बताते चले हम कि जिसमें मात्रा के हिसाब से तो आप समझ गए, अगर जो आपको मात्रा ना दी हो, अगर जो आपसे कहा जाए विलय और विलायक में डिफरेंस बताइए तो कैसे आप पता करेंगे। तो ये बोला चीनी को जल में मिलाया तो आप विलयन मिलेगा, तो चीनी को जल में मिलाना, जिसको मिलाते हैं वो विलय होता है, जिसमें मिलाते हैं वो विलायक होता है। मिलने पर क्या बन जाता है, विलयन। तो ये बातें आप भली बात परिचित हो चुके हैं, इस बात को आपने समझ लिया होगा I hope अच्छी तरीके से। मोलरता, यानी मोलैरिटी, जिसको कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। दो चीजें होती हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है, एक होता है मोलरता, मोललता, एक होता है मोलरता। इसको याद रखिएगा आप लोग। ये है मोलरता। मोलरता की स्पेलिंग जो होती है वो होता है मोलैरिटी, इस उसकी स्पेलिंग होती है molality, इसको याद रखिएगा। इसको हम बहुत ही बखूबी अच्छे तरीके से पूरी विस्तार रूप में इसको समझने की कोशिश करते हैं, जिससे आपको कोई भी दिक्कतें ना आए, ठीक है। तो पहले डिफिनीशन समझेंगे, बाद में आपको मैं इसको अच्छे से समझा देता हूं, ठीक है। डिफिनीशन हमारा यह कहता है किसी विलयन के प्रति लीटर आयतन में घुली हुई विलेय के मोलों की संख्या निश्चित ताप पर उस विलयन की मोलरता कहलाती है। इसे कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है बच्चे। देखिए समझने की कोशिश कीजिए कि ये हमें क्या लिख दिया है डिफिनीशंस में। देखिए किसी विलयन के प्रति लीटर आयतन में, देखिए विलयन क्या होता है ये बात आपको पहले से बता दी गई है, लेकिन आप समझने की कोशिश कीजिए। ये हमारे पास पैमाना है, जिस पैमाने में एम एल में पैमाना दिया गया है, ये लास्ट पंद्रह एम एल का पैमाना है, ठीक है। इस पैमाने में अगर जो हमने कुछ मात्रा जल का लिया, जैसे आप देख सकते हैं जल है, जल की कुछ मात्राएं हमने ले ली इसमें, ठीक है, जल की कुछ मात्राएं हमने ले ली, और यहाँ हमारे पास ये शुगर है, ठीक है, जिसे चीनी बोलते हैं, ठीक है, इसको हमने इसमें डाल दिया। तो डालने के बाद जब ये आपस में पूरा का पूरा ये मिल गया आपस में, तो मिलने के बाद जब पूर्णतः रूप से ये मिल जाएगा तो ये बना लेगा विलयन। पूरी तरह से जब घुल जाएगा ये तो बना लेगा विलयन, इसी को विलयन कहते हैं। तो यही बात कही गई है कि प्रति लीटर यानी इसी तरह से जल का अंश कितना रहेगा, वह एक लीटर रहेगा, ठीक है। विलयन में घुली हुई विलेय के मोलों की संख्या, अब एक लीटर विलयन में कितना भी आप चीनी डाल दो या कितना भी नमक आप डाल दो उससे मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ बोला गया है कि विलेय के मोलों की संख्या निश्चित ताप पर, तापमान फिक्स होना चाहिए, उस विलयन की मोलरता कहलाती है। I hope ये बात आपने बाखूबी अच्छे तरीके से समझा होगा, ठीक है। देखते हैं कि मोलरता बराबर होता क्या है। तो देखिए बच्चे, मोलरता यानी कैपिटल एम बराबर होता है विलेय के मोल की संख्या, विलेय के मोल की संख्या होता है बच्चे, ठीक है, बटे में होता है विलयन का आयतन, वो भी लीटर में, ठीक है, ये बात होती है। लेकिन इसको हम समझने की कोशिश करते हैं कि मोल क्या होता है। तो मोल बराबर में मैंने यहाँ स्पष्ट लिखा है भार बटे में अणुभार, इसको याद रखने की कोशिश कीजिएगा, मोल बराबर में भार बटे में अणुभार होता है, ठीक है। अब अगर जो आप समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें अब फॉर्मूले में थोड़ा सा चेंजिंग हम करें, विलेय के मोल की संख्या में भार बटे में अणुभार लिख दें तो क्या दिक्कत होगा? कोई दिक्कत नहीं होगा। यहां आप लिख सकते हैं विलेय का भार, विलेय के भार को आप कैपिटल स्मॉल डब्ल्यू से प्रदर्शित कर दीजिए, बटे में विलेय का अणुभार, ठीक है बच्चे, विलेय का अणुभार, क्योंकि यहां पर आपको विलेय ही दिया गया है, ठीक है, विलेय का अणुभार हो जाएगा, जिसको कैपिटल स्मॉल एफ से आप प्रदर्शित कर दीजिए। यहाँ पर कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है, इसको इस, इस, इस एम से प्रदर्शित कर सकते हैं, यहाँ मोलरता नहीं है, वो मोलरता नहीं है, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ऊपर वाला चीज हो गया कि मोल को हमने क्या बदल दिया, भार बटे में अणुभार में यहाँ चेंज कर दिया, ठीक है। बटे में क्या बचा है, विलयन का आयतन, तो यहाँ लिखेंगे बच्चे क्या, विलयन का आयतन किसमें बच्चे, लीटर में, ठीक है। अगर जो आपको इसको बदलना हो एम एल में तो बाद में हम लोग चेंज कर लेंगे, ठीक है। चलिए देखिएगा क्या होता है। अभी हमने जो संकेत लिखा है उस संकेत के आधार पर इसको लिखने की कोशिश करेंगे। तो ये हो गया स्मॉल डब्लू अपान में स्मॉल एम, ठीक है, इस तरह से। अपान में क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा, यानी आयतन है वो भी लीटर में। इसके बटे में आप लगा दो एक, ठीक है, तो ये ऊपर चला जाएगा। अब बटिएगा क्या, एम बराबर में क्या आ जाएगा, स्मॉल डब्लू अपान में स्मॉल एम जो है ये आ जाएगा। ये स्मॉल डब्लू जो है विलेय का भार है और स्मॉल स्मॉल जो एम है वो है अणुभार, ठीक है बच्चे, इस तरह से। गुणे में आपका आ जाएगा एक हज़ार, तो एक हज़ार से जो एक है ऊपर कर दिया हमने, एक हज़ार कर दिया, बटे में बी। अब जो एम जो लीटर में वैल्यू था वह बदल गया एम एल में, ठीक है। तो ये इस तरह से ये हो जाता है। अगर जो मात्रा देखने की आप कोशिश करेंगे तो इसका मात्रा बन जाएगा मोल पर लीटर। तो मोलरता का मात्रक क्या हो जाता है, मोल पर लीटर। I hope ये बातें आपने समझी हैं अच्छे तरीके से। आइए हम लोग एक प्रश्न के माध्यम से इसको समझने की कोशिश करते हैं।
अच्छे तरीके से, ठीक है। तो प्रश्न हम लोग का क्या है, इसको देखिएगा। तो हम लोग का प्रश्न यह
है कि बीस दशमलव छह ग्राम N A B R को पाँच सौ एम एल जल में घोला गया है, मोलरता ज्ञात करना है आपको, ठीक है, कि मोलरता क्या होगी विलयन की, ठीक है। तो आपको करना क्या है, पहले तो आप लिखेंगे गिवन क्या दिया हुआ है आपका। तो गिवन में आप देख सकते हैं कि क्या दिया हुआ है। यहाँ आपको N A B R पाँच सौ एम एल, आपको बताया मैंने अभी अच्छे तरीके से कि जिसकी मात्रा कम होती है वह विलेय होता है, जिसकी मात्रा अधिक होती है वह विलायक होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं बीस दशमलव छह ग्राम N A B R है, ये पाँच सौ एम एल, यानी इसकी मात्रा कम है, यानी ये विलेय है। तो आप देख सकते हैं विलेय का भार दिया हुआ है, तो विलेय का भार वेट है भैया जी, विलेय के भार को किससे प्रदर्शित किया है आपने, स्मॉल डब्लू से, बराबर में कितना दिया है, बीस दशमलव में छह दिया गया है, ठीक है, ग्राम। इसके बाद आपको क्या दिया गया है, ये आपको दिया गया है पूरा का पूरा जो मान दिया गया है ये विलयन का आयतन, देखो कि इसमें इसमें जो घोला गया है तो ये आपका पूरा का पूरा विलयन का आयतन दिया गया है। तो लिखेंगे बच्चे विलयन का आयतन, विलयन का आयतन जो स्मॉल we है बराबर हो जाएगा पाँच सौ एम एल, ठीक है। अब आप निकालने की कोशिश कीजिएगा फॉर्मूले पे, तो फॉर्मूला आपका है कैपिटल एम यानी मोलरता बराबर में होता है स्मॉल डब्लू अपान में स्मॉल एम गुणे में एक हज़ार बटे में वी, ये आपकी वैल्यू एम एल के लिए लगती है, ठीक है। ये बात आप अच्छे से जानते हैं, तो आपको इसका मान तो पता है और इसका अणुभार आप निकाल लीजिए। तो देखिए भैया, क्योंकि आप जानते हैं मोल की संख्या होता है ना, तो मोल बराबर होता है भार बटे में अणुभार, ये बात आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है। तो ये स्मॉल एम जो है वो स्मॉल एम बराबर होता है अणुभार ही होता है बच्चे, ठीक है, अणुभार ही होता है। तो अणुभार किसका निकालेंगे, विलेय का। विलेय कौन है, N A B R, तो एन ए बी आर का अणुभार आप निकालेंगे। एन ए का होता है बच्चे कितना, तेईस होता है, और प्लस का आपको मिलेगा बी आर का कितना हो जाता है एक सौ अस्सी। तो यहाँ आप अगर जो बराबर होता है डब्लू अपान में स्मॉल डब्लू अपान में एम गुणे में एक हज़ार बटे में वी मोल होता है और ये एन ए बी आर का अणुभार यहाँ कैपिटल स्मॉल एम से आप निकाल लेंगे, ठीक है, स्मॉल एम, क्योंकि डब्ल्यू का मान पता है, वी का मान पता है, स्मॉल एम बच रहा है तो स्मॉल एम का मान यहाँ से आप निकालेंगे अणुभार से। तो ये एन ए का जो भार होता है वो तेईस होता है और बी आर का एक सौ अस्सी, आप कैलकुलेट करेंगे दो सौ तीन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब आपको मान रखना है, कैपिटल एम बराबर में हो जाएगा, इसका मान आपको मिलेगा कितना, बीस दशमलव में छः बटे में इसका मान आपको मिल जाएगा दो सौ तीन गुणे में आपका आ जाएगा एक हज़ार बटे में आपका v का मान कितना आ जाएगा पाँच सौ। आप यहां से इसको काट सकते हैं, पाँच दुना दस, दो आ गया, ठीक है। कैपिटल एम बराबर में आ गया बीस दशमलव छः गुणे में दो बटे में दो सौ तीन, इस तरह से वैल्यू आपको मिल रही है, ठीक है। अब आपको पूरा कैलकुलेशन जब आप कर लेंगे तो पूरे कैलकुलेशन करने के बाद आपको जो मान मिलेगा किसी भी सवाल को जीरो दशमलव चार मोल पर लीटर आपको ये देखने को मिलेगा। इस तरह से आप किसी भी सवाल को, मोलरता वाले सवाल को आराम से हल कर सकते हैं। मोललता क्या होता है? मोलरता यानी मोलैलिटी। तो इससे पहले आपने वीडियो में मोलरता समझ लिया है, अब समझने की कोशिश करते हैं मोललता क्या होता है, जिसको स्मॉल एम से प्रदर्शित करते हैं। मोललता को आप स्मॉल कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। देखिए दोनों में कंफ्यूज ना होइएगा, बस थोड़ा सा अंतर है लेकिन बहुत ही बड़ा अंतर यह है, ठीक है। देखते हैं पहले डिफिनीशन, उसके बाद पूरी बातें हम लोग अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। तो डिफिनीशन हम लोग का है, किसी विलायक के प्रति किलोग्राम भार में घुली हुई विलेय के मोलों की संख्या प्राप्त विलयन की मोललता कहलाती है। मोललता पर ताप प्रभावित नहीं होता, यानी इस पर मोललता पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, टेम्परेचर कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, उसमें ताप की वरीयता दी गई थी, आप इसमें ताप की वरीयता नहीं दी गई है। तो ये बात आपके समझने युक्त है। अब समझने की कोशिश करते हैं पूरी अच्छी तरीके से, तो इसको देखिएगा ध्यान से। तो देखते हैं भाई, किसी विलायक के प्रति किलोग्राम भार में, किसी विलायक के प्रति किलोग्राम भार में, सपोज कीजिए हमारे पास ये जल है, ठीक है, जिसकी कुछ मात्रा है, यहाँ एम एल में दी गई है। सपोज कीजिए इसको हमने नाप कर तौल कर लिया है, ये कितने ग्राम का है, एक किलोग्राम का है। ये विलायक अपने आप में है। किसी विलायक के प्रति किलोग्राम भार में घुली हुई विलेय के मोलों की संख्या, और ये जो हमारे पास चीनी है यानी कि इसको हम इसमें डालते हैं, तो ये हमारा हो गया क्या, विलेय, ये हमारा है विलेय और ये हमारा है विलायक। सपोज कीजिए कि यह एक किलोग्राम का है और ये कुछ मात्रा में है, ठीक है, तो यह एक किलोग्राम का है, ये कुछ मात्रा में है, इसी को तो मोललता बोला जाता है। अब कैसे देखिए, किसी विलयन के प्रति किलोग्राम भार में घुली हुई विलेय के मोल की संख्या प्राप्त विलयन प्राप्त विलयन की मोलरता कहलाती है। यही बात आप अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। आइए, बराबर में होता है विलेय का मोल, विलेय के मोल की संख्या बटे में विलायक का भार। इसमें होता क्या है, विलेय के मोल की संख्या बटे में विलायक का भार। इसको याद करने की कोशिश कीजिएगा, आप सभी दो एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो तैयार हो जाएगा, ठीक है। अब देखने की कोशिश कीजिए यहाँ होता क्या है। इससे पहले आपको मैंने बता दिया अच्छी तरीके से, मोल बराबर में क्या होता है बच्चे, भार बटे में अणुभार होता है, ये बात आप अच्छे से जान चुके हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर लिखने की कोशिश करते हैं, मोलरता में क्या होगा, विलेय के मोल की संख्या यानी विलेय का भार ठीक है, बटे में विलेय का क्या हो जाएगा, अणुभार हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं डायरेक्ट अब लिख सकता हूं, I hope आप समझ चुके हैं इस बात को, ठीक है। बटे में तो इसको विलेय के मोल की संख्या को हमने इस कैपिटल डब्ल्यू से प्रदर्शित किया था या स्मॉल डब्ल्यू से, और इसकी संख्या को हमने किससे किया था, एम डैश से। देखिए एम डैश क्यों मैं कर रहा हूँ, इसका रूल समझिएगा, क्योंकि स्मॉल एम से तो इसको प्रदर्शित ही करते हैं, स्मॉल एम से मोलरता मोललता को प्रदर्शित ही किया जाता है, और अगर जो स्मॉल एम रखेंगे तो दिक्कतें आपके सामने आ जाएंगी, इसलिए एम डैश मैंने कर दिया जिससे आपको दिक्कतें ना आए, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाता है यहाँ पर, विलायक, विलायक का भार, ठीक है बच्चे, विलायक का भार बटे में, ये किलोग्राम में भार है आपका, किलोग्राम बटे में एक मान लीजिए। अब आप सब जानते हैं इसका सिंबल हम लोग लिखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो इसका सिंबल क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा कैपिटल डब्ल्यू अपान में एम डैश, अपान में एम डैश गुणे में एक जो है आपका ऊपर चल जाएगा, एक बटे में आपका आ जाएगा क्या, विलायक का भार, विलायक के भार। तो विलायक का भार आप कैपिटल डब्ल्यू से प्रदर्शित कर दीजिए, विलायक के भार को कैपिटल डब्ल्यू कर दीजिए, ठीक है। स्मॉल डब्ल्यू ये हो जाएगा, ये कैपिटल डब्ल्यू हो जाएगा। तो इसके विलायक का भार को हमने कैपिटल डब्ल्यू से प्रदर्शित कर दिया, ठीक है। ये वैल्यू आ जाएगी आपकी किलोग्राम में। आप ग्राम में आप चेंज करने के लिए आप क्या करेंगे, स्मॉल एम बराबर में हो जाएगा स्मॉल डब्ल्यू अपान में एम डैश गुणे में आपका हो जाएगा एक हजार बटे में कैपिटल डब्ल्यू, ठीक है। और ये भी किस में हो जाएगा, ग्राम में हो जाएगा बच्चे, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आप लोगों को याद रखना है, ये फॉर्मूला अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। फॉर्मूले में मात्रक क्या हो जाएगा, तो मात्रक देख लीजिए, इसको लिखेंगे मोल पर ग्राम, मोल पर ग्राम इसका मात्रक हो जाएगा। I hope यह है। तो प्रश्न हम लोग का जो मिल रहा है वो ये मिल रहा है, दो दशमलव पांच ग्राम एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल का formula C H three C W H होता है कि पचहत्तर ग्राम बेंजीन में विलयन की मोलरता मोललता क्या होगी, इसकी गणना करना है आप सभी को, ठीक है। तो पहली बात आपको क्या जरूरत पड़ता है यह आप ध्यान से समझ लीजिए, क्योंकि आपके पास फॉर्मूला होता है स्मॉल का एम बराबर में कैपिटल का स्मॉल का डब्ल्यू अपान में एम डैश। ये जो आपका है ये विलेय का भार है, बटे में विलेय का अणुभार है। गुणे में आप क्या करते थे, एक हजार लिखते हैं, बटे में आप लिखते हैं कैपिटल का डब्ल्यू। कैपिटल का डब्ल्यू जो होता है वो विलायक का भार होता है। तो चलिए यहाँ देखने की कोशिश करते हैं विलेय कौन विलायक कौन। इसकी मात्रा कम इसकी मात्रा ज़्यादा, यानी ये विलायक हो जाएगा ये विलेय हो जाएगा। ये बात तो आपको कंफर्म पता चल गया, ठीक है। तो आप यहाँ से देखने गिवन में क्या लिखेंगे, पहले गिवन में जो दिया है वो चीज़ें लिख लेंगे। तो यहाँ आपको मिलेगा विलेय का भार, विलेय का भार जो स्मॉल का डब्ल्यू है बराबर हो जाएगा दो दशमलव पाँच ग्राम। और उसके बाद आपको मिलेगा विलायक का भार, विलायक का भार आप लिख लीजिए क्या हो जाएगा, कैपिटल का डब्ल्यू बराबर में हो जाएगा पचहत्तर ग्राम। ये बात आप अच्छे से जान गए, ठीक है। अब आपके पास बचा क्या, ये स्मॉल कैप एम डैश बचा ना, तो एम डैश आप निकाल लीजिए। एम डैश क्या होता है, अणुभार होता है, किसका भैया, ये अणुभार है विलेय का, ठीक है। तो आप देख लो विलेय कौन है, विलेय तो है एथेनोइक एसिड। एथेनोइक एसिड का formula C H three C double O H होता है। अब आप यहाँ इसके अणुभार को कैलकुलेट कीजिएगा। यहाँ कार्बन की संख्या आपको दो मिल रही है, यानी दो गुणे में कार्बन, एक कार्बन का भार बारह होता है, ठीक है। प्लस का आप हाइड्रोजन की संख्या देखने की कोशिश करेंगे तो तीन और एक ही हाइड्रोजन चार, चार गुणे हाइड्रोजन का भार एक होता है, प्लस ऑक्सीजन यहाँ दो है तो दो गुणे में लिखेंगे सोलह, तो सोलह हो जाएगा इस तरह से। टोटल जब कैलकुलेशन कर लेंगे आपका हो जाएगा साठ, इसको याद रखिएगा। टोटल कैलकुलेशन करने पर यह आ जाएगा साठ, ठीक है। ब्लू यानी कि विलेय का भार दो दशमलव पाँच बटे में विलेय का अणुभार अभी आपको निकाला है साठ हो जाता है, गुणे में एक हज़ार आप लिख दीजिए, बटे में जो कैपिटल का डब्ल्यू है ये पचहत्तर ग्राम यहाँ दिया गया है, इसको लिख दीजिए पचहत्तर ग्राम, ठीक है, इस तरह से। अब आपका ये मान निकल के आ गया इतना। अब आपको करना क्या है, सिंपली करना क्या है कि आप इसके मान को इससे भाग कर दीजिए, इसके मान को इससे भाग कर दीजिए, ठीक है। भाग करके टोटल कैलकुलेशन जब आप निकालेंगे, इससे इसको काट दीजिए, उसके बाद स्मॉल एम बराबर में आ जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे में आपका हो जाएगा सौ बटे में आपका आ जाएगा छः गुणे में पचहत्तर, ठीक है। आप जब टोटल कैलकुलेशन कर लेंगे तो उस मिलेगा वो मिलेगा जीरो दशमलव में पाँच पाँच छः मोल पर किलोग्राम, मोल पर किलोग्राम ये आपको मान मिलेगा, ठीक है। ये किलोग्राम में मान आपको मिल जाता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा मान आपको देखने को मिलता है। ऐसे ही लगातार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके।